नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. खबर मौसम से जुड़ी है, जहां एक तरफ इन दिनों Bihar में राजनीतिक मौसम गर्मा गई है तो आम मौसम ठंडा गई है। एक तरफ आपको बता दें कि राजधानी patna समेत Bihar के कई जिलों में मौसम को लेकर लगातार Alert जारी किया जा रहा है। मौसम विभाग की तरफ से अगर हम बात patna की करें तो patna में लोगों को कोहरे देखने को मिल रहे हैं, विजिबिलिटी बेहद ही कम हो गई है और इस कारण स्कूल की छुट्टियों को भी बढ़ा दिया गया है। मौसम विभाग की तरफ से लगातार Bihar के अलग-अलग जिलों में Alert जारी किया जा रहा है। कई जिलों में रेड तो कई जिलों में येलो Alert बताया गया है। आने वाले दिनों में मौसम का हाल क्या कुछ रहने वाला है, चलिए हम आपको बताते हैं। patna Bihar के लोगों को अभी भी ठंड से राहत नहीं मिलने वाली है। मौसम विभाग की चेतावनी जारी है। एक तरफ जहां मौसम विभाग ने 29 जनवरी तक घने कोहरे के साथ शीतलहर की आशंका बताई है। विभाग के अनुसार अगले 29 जनवरी तक राज्य के लोगों को ठंड की मार सहनी पड़ेगी। मौसम विभाग ने चेतावनी देते हुए कहा है कि राज्य में लगभग सभी जिलों में बर्फीली उत्तर पछुआ हवा से लोगों की परेशानी बढ़ रही है। Bihar में कड़ाके की ठंड पड़ रही है। मौसम विभाग ने 29 जनवरी तक राज्य के शीत दिवस और घना कोहरा छाए रहने की संभावना बताई है। Bihar में 12 जनवरी के बाद कड़ाके की ठंड पड़ रही है। मौसम विभाग Bihar के उत्तर और दक्षिण के कई जिलों में कोहरे और शीत दिवस को लेकर Alert घोषित किया है। मौसम विभाग के आने वाले 29 जनवरी तक राज्य की ओर से जारी Alert में बताया गया है कि कई जिलों में शीतलहर और कोहरे की वजह से Alert बताया जा रहा है। राज्य के उत्तर Bihar, दक्षिण पश्चिम और दक्षिण मध्य Bihar के कई जिलों में 27 से 29 जनवरी तक शीत दिवस और घना कोहरा छाया रहने की संभावना बताई गई है। गया, patna, औरंगाबाद, भागलपुर, नालंदा, मुंगेर, खगड़िया सहित 18 जिलों में कड़ाके की ठंड पड़ रही है। मौसम विभाग के अनुसार 29 जनवरी तक ठंड और शीतलहर से लोगों को राहत नहीं मिलने वाली। वहीं कोहरे को लेकर रेल, सड़क और हवाई यातायात बुरी तरीके से प्रभावित हो रही है। हवाई अड्डे से नियमित उड़ानों की प्रभावित हुई है। कई उड़ानों को रद्द भी किया गया है। मौसम विभाग की तरफ से लगातार Bihar के 18 जिलों में Alert जारी किया गया है। बताया गया है कि इन जिलों में कड़ाके की ठंड पड़ेगी, साथ ही साथ शीतलहर भी देखने को मिलेगी। आने वाले दिनों में मौसम जो है वो लगातार और भी ज्यादा बदलता हुआ नजर आएगा। अगर हम बात राजधानी patna की करें तो आज के दिन यानी कि शनिवार के दिन राजधानी patna का तापमान जो है वो लुढ़कता हुआ नजर आ रहा है। लोगों को सुबह सुबह कोहरे काफी ज्यादा देखने को मिले हैं। विजिबिलिटी बेहद कम जो है वो नजर आ रही थी, क्योंकि ठंड का जो प्रकोप है वो दिन प्रतिदिन और भी ज्यादा बढ़ता जा रहा है। मौसम विभाग की तरफ से लगातार patna को लेकर भी Alert जारी किया जा रहा है। patna सहित 18 जिलों में शीत दिवस को लेकर Alert जारी किया गया है। आने वाले दिनों में मौसम का हाल क्या कुछ रहने वाला है हम आपको अपने वीडियो के जरिए बताते रहेंगे। फिलहाल के लिए मौसम में इतना ही।